हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी छात्रों को पता ही है कि जिन भी स्टूडेंट का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया उनको सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना है और सेकंड राउंड के लिए जो है चॉइस फिलिंग ओपन की जाती है, जिसके अंदर जितने भी जो पार्टिसिपेट छात्र होते हैं, अगर किसी छात्र को अगर इसमें फेर बदल करना होता है तो वो ये कर सकते हैं, या कॉलेज चेंज करना होता है तो वो सारा कुछ जो है सेकंड राउंड में जब चॉइस फिलिंग होती है तब जो है आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं, काफ़ी सारे छात्र हैं जो मुझसे पूछते हैं कि सर जी चॉइस फिलिंग ओपन कब होगी सेकंड मेरिट लिस्ट की, और जो है उसका सेकंड मेरिट लिस्ट है वो कब आएगी, है ना। तो ये सारा कुछ जो है आज डिटेल में हम समझते हैं और कब कब जो है क्या क्या जो है डेटेड हैं वो भी समझते हैं। तो सबसे पहले आप सभी छात्रों को पता है कि 20 मई से जो है आपका रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट हो गया था और फिर उसके बाद स्टार्ट वेरिफिकेशन ऑफ कैंडिडेट का जो हुआ था वो जो टीम होती है आईटीआई की, उन्होंने जो है 21 मई से स्टार्ट कर दिया था वेरिफिकेशन करना, ठीक है। फिर start date of online trade ITI choice filling by the candidate, यानी 21 तारीख से ही जो है सभी छात्र वो चॉइस फिलिंग करना स्टार्ट हो गए थे। फिर 25 तारीख 25 जून 2024 तक की जो है लास्ट डेट थी आपकी रजिस्ट्रेशन की, है ना। 25 जून तक के जो है सभी छात्रों ने फॉर्म को फिलअप किया है। उसके बाद सत्ताईस जून सत्ताईस जून को जो है आपकी लास्ट वेरिफिकेशन थी, है ना। उसके बाद जो है 30 तारीख यानी 30 जून को है आपका last date of ITI choice filling की थी, यानी 30 जून तक का जो है चॉइस फिलिंग कर सकते थे आप लोग। उसके बाद जो आपकी रैंक है 1 जुलाई को आनी थी, लेकिन आपको पता है कि आपकी जो रैंक है वो 2 जुलाई को आई थी, है ना। फिर उसके बाद जो है आप लोगों की जो फाइनल डिस्प्ले हुई थी रैंक की वो 9 जुलाई को आई थी, है ना। और publish of first round seat allotment result in देख सकते हैं यहाँ पे डेट में 15 जुलाई लिखा है, लेकिन आपको पता है कि आपकी 12 जुलाई को ही जो है फर्स्ट राउंड की जो है मेरिट लिस्ट आ चुकी थी, है ना। और फिर उसके बाद जो रिपोर्टिंग की जो अभी टाइमिंग चल रही है, यानी फ्रीजिंग का और फिर जो है फिज़िकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, तो वो जो है आपका जो सेशन चल रहा है वो 16 जुलाई से लेकर 19 जुलाई के बीच में जो है आप ये वेरिफिकेशन वगैरह करा सकते हैं, है ना। उसके बाद क्या होगा कि display of seat vacancy first round counselling at admission portal 22 तक, ठीक है। उसके बाद जो है 23 तारीख को जो है यानी 23 जुलाई को सेकेंड मेरिट लिस्ट के लिए जो है चॉइस फिलिंग ओपन कर दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो जो भी छात्र जो मुझसे पूछ रहे थे या जिनको डाउट था ना अभी तक डेट में, तो आई होप आपको ये डेट क्लियर हो गया होगा कि 30 जुलाई को जो है आपका चॉइस फिलिंग को ओपन कर दिया जाएगा। और इसके अंदर वो छात्र जिन्होंने फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका नाम आ गया था, लेकिन वो स्टूडेंट सेकेंड वो ट्रेड नहीं चाहिए थी और उनको सेकंड Merit List में अब जो है आप अपनी मनपसंद की जो है चॉइस फिल कर सकते हैं, मनपसंद की कॉलेज चॉइस फिल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं एक बात बता दूं आप सभी छात्रों को, क्योंकि बाद में आपको प्रॉब्लम होती है कि आप वही कॉलेज चॉइस करें या वही ट्रेड चॉइस करें जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। बाद में मुझको ये छात्र हर साल इस साल भी पूछ रहे हैं कि सर मेरा तो दो मैंने चॉइस फिल किया था, उसमें फ़र्स्ट नंबर वाला चॉइस फिल मिल गया है मुझको और सेकंड वाला मुझको चाहिए था। तो दोस्तों आप वही चॉइस फिल करेंगे जिसमें आपका इंटरेस्ट है, आप एक्स्ट्रा चॉइस फिल नहीं करेंगे, ठीक है, नहीं तो आपका ऐसे ही नाम आता जाता रहेगा दोस्तों। तो ये बात जो है आप लोगों को समझने की बहुत ही ज़रूरत है, ठीक है। अब बात करते हैं आपकी जो 30 जुलाई को, जिसके अंदर आप जो है यानी आप अपना जो ट्रेड कॉलेज जो है एडिट कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको चाहिए वो आपको मनपसंद जो है कर सकते हैं। जैसे ही ये चीज़ें स्टार्ट होंगी वैसे ही जो है मैं आपको एक वीडियो अपलोड कर दूंगा जिसके अंदर जो है आपको बता दूंगा कि किस तरीके से चेंज करनी है। अब जो पूछ रहे थे कि सर मेरा जो सेकंड Merit List कब आएगी, तो सेकंड Merit List आपकी जो है 30 जुलाई 2024 को आएगी, ठीक है ना। तो मैं फिर से आपको एक चीज़ बता दूं कि जो ITI की जो ये डेटेड होती है ना वो हमेशा फिक्स नहीं होती है, आगे पीछे हो सकती है। 30 जुलाई अगर इन्होंने लिखा है तो मे भी हो सकता है कि 28 को आ सकता है, 27 को आ सकता है, वरना 30 को तो ये कन्फर्म है कि आ जाएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद देखिए आप जिन भी स्टूडेंट का सेकंड Merit List में नाम आ जाता है तो उनको क्या-क्या करना होता है। देखिए 31 जुलाई से लेकर 2 अगस्त के बीच में आपको अपने जो सीट होती है ना वो कंफर्म करनी होती है। यानी एक होता है आपका अपग्रेडेशन, जो कि अगर वो ट्रेड नहीं चाहिए तो नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है। एक होता है फ्रीजिंग, जो कि आपको कंफर्म एडमिशन के लिए होता है, तो आप इसको अलॉट कर सकते हैं यानी फ्रीजिंग कर सकते हैं 31 जुलाई से 2 अगस्त के बीच में। उसके बाद जो है सेकंड एडमिशन फ़ी, फ़ी की जो डेट रहेगी 31 जुलाई से 4 अगस्त के बीच में कर सकते हैं। उसके बाद जो है, उसके बाद जो मेन चीज़ें हैं आपकी, आपकी जो है यानी 4 जुलाई यानी 31 जुलाई के बाद से 5 जुलाई तक का आपको जो है अपने ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ITI के अंदर जाना पड़ेगा। जैसे वो आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा ना तो आपको पेमेंट का ऑप्शन खुल जाएगा और पेमेंट आप लोग जैसे कर देंगे तो आपका जो है एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। तो I hope आप ये लोग समझ गए हैं, ठीक है दोस्तों। बाकी उसके बाद अगर सेकंड राउंड में नाम नहीं आता है तो आप थर्ड राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जैसे आपने फर्स्ट राउंड के बाद सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट किया था। बाकी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अपडेट है ये आपको मिलता रहेगा जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर फिर भी किसी स्टूडेंट को किसी तरीके से कोई डाउट होता है वो कमेंट में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दिया गया, वहाँ से भी पूछ सकते हैं मुझसे जाकर। और जो है आप लोग लाइव पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। 6 बजे जो है मैं रेगुलर लाइव सेशन अटेंड करता हूँ, वहाँ पे जुड़ सकते हैं। बाकी मेरी जो इंस्टाग्राम आईडी है वो ये है seven nine seven M D M U S A double R A F, ठीक है। तो ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पर भी जाके मुझसे पर्सनली आप, आपके जो भी क्वेश्चन होंगे वो पूछ सकते हैं और मैं जो है आपके डाउट क्लियर करूँगा, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।